नमस्कार, इस वक्त हम खड़े हैं लक्ष्मीबाई नगर अनाज Mandi में और आज Mandi में जो है वो लगातार सोयाबीन की जो आवक है वो तेजी से बढ़ रही है। लगातार जो ट्रालियां हैं सोयाबीन की इंदौर शहर के आसपास जो गांव है वहां से लगातार आ रहे हैं और आज भी लक्ष्मीबाई नगर अनाज Mandi जो है वहां पर सोयाबीन जो है वो बड़ी मात्रा में आया है। कुछ किसान सोयाबीन के हैं, उनके पास चलेंगे और उनसे सीधे बातचीत करेंगे आज क्या कुछ दाम रहे और कितना मुनाफा उनको आज यहाँ पर हुआ है। क्या नाम है
कमल सिंह यादव।
आपका? कमल सिंह जी, आज हम आए हैं यहाँ पर सोयाबीन लेकर के आए हैं, कितनी ट्राली लेके आए माल?
एक ही ट्राली लेके आया अभी।
अच्छा, और आ, कौन सी क्वालिटी का है अपना माल?
ये वो दूसरी है, क्या नाम है उसका, तिरानवे जीरो पाँच के लगभग में,
अच्छा, कितने बीघा में हमने सोयाबीन बोई थी?
पच्चीस बीघा में वो।
अच्छा, और कितने बीघा में हमें उत्पादन हुआ?
नहीं, सब में हुआ उत्पादन तो, पर आज के जो रेट बेचा है ये भाव में घाटा है।
आज क्या भाव गया सोयाबीन?
तिरालीस सौ साठ रुपये।
अच्छा, अधिकतम आज Mandi में कितना गया होगा?
यहाँ तो सौ ट्रैक्टर है, सौ ट्रैक्टर करीब आए,
अच्छा, अधिकतम भाव आज कितना गया होगा?
पैंतालीस सौ लाख।
और सबसे कम यदि हम बात करें?
अब वो तो क्वालिटी के ऊपर डिपेंड करेगा, ऐसा नहीं कि कौन सी क्वालिटी के ऊपर। कोई का गारा भी लाते हैं उसका कम जाता है, दो हज़ार भी जाता है, तीन हज़ार भी चले जाता है, ऐसा कुछ नहीं। पर इसमें तो बहुत घाटा है, एक हज़ार का किसान को घाटा है।
अच्छा
तिरपन सौ रुपये जब भी बिक्री थी जब हमारी सोयाबीन निकल रही थी, और आज ब्याज वगैरह जोड़ो तो बहुत घाटा है।
अच्छा, लगातार घाटा होने का कारण हम यदि देखें?
ये अब क्या मालूम आगे से अब आगे लेवाली क्या चल रही है क्या है, तो बाद में मालूम पड़े।
अच्छा, सोयाबीन चूंकि मध्य प्रदेश की प्रमुख फसल मानी जाती है और ऐसे में यदि सोयाबीन में घाटा होता है तो निश्चित तौर पर किसान को एक बड़ा घाटा उठाना पड़ता
हर किसान को यूँ मान लो कि एक बोरी के हज़ार रुपये का जो आज के रेट और वहाँ का रेट लेंगे, एक हज़ार रुपये का घाटा है।
है। अच्छा
आज सौ बोरी है तो जोड़ लो, हर किसान के ना सोयाबीन पड़ी है। यही अब क्या गेहूं की फसल आ गई, गोदाम खाली करना है, किसी को क्या है बेच दो।
अच्छा, कौन कौन सी क्वालिटी का हमारे यहाँ इंदौर की Mandi में आता है माल?
चार पाँच चार पाँच क्वालिटी है, पंचानवे साठ है और दूसरी ना भी अन्य है। टोटल के तो नाम हमको भी याद नहीं,
अच्छा अच्छा, अलग अलग क्वालिटी।
अलग अलग।
कौन कौन से गांव से आता है माल?
पूरा इंदौर जिला ही आता है ना, हम तो सांवेर तहसील में आते हैं, पूरा इंदौर जिला आता है।
अच्छा अच्छा, आ, लगातार जो है दाम घट रहे हैं तो इसका कहीं ना कहीं नुकसान भी किसानों को उठाना पड़ेगा। क्या संभावना है आने वाले समय में दाम बढ़ सकते हैं?
अभी तो कोई पोजीशन ही नहीं लग रही, चार महीने से तो वही हालत चल रही है, तो इसलिए तो किसान बेच रहा है बेचारा, क्या करे।
ठीक है, निश्चित तौर पर देखिए ये क्वालिटी जो है, इस क्वालिटी का सोयाबीन है ये, यहाँ पर आप देख सकते हैं। ये जो है बिका है। इस क्वालिटी में की खासियत क्या है, थोड़ा सा आप बताइए।
खासियत क्या है, अच्छी है सोयाबीन तो अपन क्या करो, भाव कम गई ना ये कावेरी चार महीने।
अच्छा ये देखिए आप सोयाबीन देख सकते हैं। तो निश्चित तौर पे किसान भाई जो है इनसे हमारी बातचीत हुई, सोयाबीन लेकर के मंडी में आए थे। इनका स्पष्ट तौर पर कहना है कि भाव जो है वो लगातार सोयाबीन के गिर रहे हैं, जिससे किसान जो है वो लगातार परेशानी का सामना कर रहे हैं।
आज की पोजीशन में भी भाव सर ऐसा रहना चाहिए, कम से कम छः हज़ार रुपये बिकना चाहिए।
अच्छा, देखिए
हाँ, और कि, किसान की यही मांग है कि किसान को उसका दाम दे दो। ये जो फ्री की रेवड़ी बांटते हैं, इससे नाराज है किसान।
देखिए निश्चित तौर पर किसानों का कहना है कि जो दाम है किसान को वाजिब दाम मिलना चाहिए, क्योंकि किसान जो है लगातार पसीना बहाता है खेत में और फिर जो है फसल का उत्पादन करता है।
और अभी गेहूँ में देख लो, सत्ताईस सौ रुपये खोलिए जो दो बाईस सौ पचहत्तर रुपये में खरीदेंगे, तो हमको तो हमारे गेहूँ का भाव कम से कम तीन हज़ार दे दो, सोयाबीन का छः हज़ार तो चाहिए।
निश्चित तौर पे देखिए किसानों का कहना है कि जो दाम है लगातार गिर रहे हैं और आने वाले समय में भी दाम बढ़ने की कोई संभावना नहीं है। इंदौर के लक्ष्मीबाई नगर क्या लेके आए?
गोपालपुर चांदेर से सोयाबीन लेकर आए।
कितने ट्राली?
ये एक ही अपनी गाड़ी में लेकर आए थे माल, तीन लॉट है इसके अंदर।
अच्छा अच्छा अच्छा, कितना माल है लगभग?
अब तो माल नहीं बचा ज़्यादा, बहुत ही कम माल है।
अच्छा, आज क्या भाव गया सोयाबीन?
ये सोयाबीन गई अपने तीन हज़ार सात सौ के भाव में, ये वाली सोयाबीन।
अच्छा, तीन हज़ार तीन हज़ार सात सौ के भाव।
हाँ,
और आज अधिकतम कितना रहा
ये अधिकतम रहा इनका अपना चौवालीस सौ का फुल भाव, नीचे में तीन हज़ार।
और नीचे में?
और अच्छा कभी काला गुंडा जाते हैं उसमें लेके, वो तो वो बहुत ही कम भाव है। एक हमारा एक लाट और पड़ा था, वो बिका हमारा बारह सौ रुपये भाव का।
अच्छा, और लगातार भाव गिर रहे हैं क्या?
गिर ही रहे हैं इसके भाव। मार्केट बहुत डाउन चल रहा है, किसानों की हालत बहुत ख़राब है इस मामले में।
कितने बीघा में बोया था आपने?
ये था अपने आठ बीघा का माल था, उधर तो पानी भी, उधर पानी का बहुत तेज बारिश हुई थी तो पानी गिर गया था उधर, तो सोयाबीन खराब हो गई।
अच्छा, और उत्पादन?
इधर आए तो भाव भी नहीं मिला
अच्छा, कितने बीघा में बोया था आपने और उत्पादन कितना आया?
आठ बीघा में। ये करीब होगा यार अपना यार तीस से पैंतीस बोरी का, बहुत ही कम है ये अपने इसका पंचानवे।
अच्छा, कौन सी क्वालिटी कौन सी क्वालिटी का माल है? चलो अच्छा, और क्या आज कितने ट्राली माल आया होगा मंडी में?
आज अब माल आया है करीब ये अस्सी नब्बे वान है।
अस्सी नब्बे वाहन। अच्छा, अभी अब आने वाले समय में दाम बढ़ने की कोई संभावना?
नहीं, अब तो जिससे पूछते हैं सभी बात यही कह रहे हैं कि सब मार मार्केट और डाउन हो गया, डाउन होगा। नहीं आ रहे पता, सब बता रहे, कोई भी सब बोल नहीं रहे क्या तेज होगा कुछ होगा।
तो मार्केट रोज नीचे गिर रहा है।
मार्केट अच्छे।
आपका नाम
गफ्फार खान।
क्या नाम है?
जितेंद्र कुमावत,
कहाँ से आए जितेंद्र?
रिंगनोदिया, सोयाबीन
क्या लेके आए? कितने ट्रॉली?
एक ट्राली।
एक ट्रॉली। कौन सी क्वालिटी की है?
ये जी एस है तिरानवे जीरो पाँच, इकतालीस सौ,
क्या भाव गया आज? अधिकतम कितना गया आज मंडी में
गया चौवालीस सौ के आसपास,
और न्यूनतम?
न्यूनतम है इकतालीस बयालीस।
अच्छा, कितने ट्राली माल आया होगा आज मंडी में?
आज आए होंगे सौ सौ एक वाहन आए होंगे।
अच्छा, अभी अब धीरे धीरे आवक बढ़ेगी।
अब तो हाँ, बढ़ेगी तो है, स्टॉक तो है किसानों के पास माल।
अच्छा, और इसमें हम कहीं कौन कौन सी क्वालिटी का आता है अपने यहाँ मंडी में?
अपने यहाँ मंडी में आता है पंचानवे साठ आता है, बहुत सारी वेराइटी है, बीस चौबीस आती है, बीस चालीस आते हैं।
कितने कितने बीघा में बोई थी अपन ने
ये बोई थी बारह बीघा,
और उत्पादन कितने बीघा में आया?
ये दो ढाई कुंटल बीघे की हुई।
अच्छा, जितना अपन ने लगाया था लागत उतनी अपने को मिल गई कि भाव कम?
हम्म। नहीं मिली ना, कहाँ मिली है? सीजन पे बावन चौपन सौ रुपये बिक रहा था, पचपन सौ के आसपास, अब चार हजार रुपये बिक रहा है। ये बीस कुंटल है बारह बीघे में, क्या है, गिर रहे।
भाव लगातार गिर रहे हैं। अभी सोयाबीन जो है आने वाले समय में एक्सपोर्ट की भी संभावना है, अलग अलग है, तो उसमें लगता है भाव बढ़ेंगे।
स्पोर्ट होगा तो बढ़ सकता है भाव।
soyabean लेके आया था मैं मैं तीस कुंटल soyabean लेके आया था।
कितने कट्टे माल लाए? अच्छा, और क्या भाव गया आज soyabean?
आज आठ सैंतीस सौ रुपये, आज चौवालीस सौ के करीब फुल था भाव।
अधिकतम कितना गया आज और न्यूनतम?
न्यूनतम में तो दो हज़ार बारह सौ रुपये भी गया है कुछ माल।
लगातार दाम गिर रहे हैं, क्या कारण?
हाँ बिल्कुल, ये तो जैसे आप देख रहे हो किसान सब परेशान है माल ये दाम के चक्कर में, तो क्योंकि दाम आया मिल नहीं रहा है, तो बस यही चल रहा है, जो आवक है यही चल रही है, सेम ऐसा ही चलता रहेगा Mandi में।
और अब की बार उत्पादन में कोई असर पड़ा?
उत्पादन में ठीक था इस बार, पर अति बारिश होने के कारण उत्पादन भी कम निकला है, soyabean खराब भी हो गई बारिश होने।
कितने बीघा में बोया था अपन ने
अपने पास छब्बीस बीघे जमीन में बोया था soyabean.
और उत्पादन कितने में आया?
उत्पादन अपना चार के करीब बैठा पूरा, अगर जब अपन ने समय पे निकाला था soyabean, तो अब तो कम हो गया, वो सुखद भी हो गई उसमें soyabean में।
अच्छा, आज कितने ट्राली माल आया होगा Mandi में?
आज करीब अस्सी नब्बे वाहनों के करीब आई है।
अच्छा, अब आने वाले समय में कोई भाव बढ़ने की संभावना?
मुश्किल लग रहा है, ऐसा तो नहीं दिख रहा अभी इस टाइम में, हमेशा हर बार भाव आ जाता है, इस बार तो नहीं लग रहा।
कितने क्विंटल लेके आए?
बीस एक कुंटल है।
अच्छा, कौन सी क्वालिटी का है
वो है एक हज़ार आठ,
और क्या भाव गया आज?
चौवालीस सौ चालीस,
आज अधिकतम कितना गया Mandi में भाव
चौवालीस सौ पिचहत्तर, पचास पचपन।
और न्यूनतम?
ये तो कम तीन हज़ार तक गया है।
अच्छा, और कितने बीघा में बोई थी अपने soyabean
ये तो दस एक भी है,
और उत्पादन कितने में आया?
यही तीन चार तीन
जितनी लागत लगाई थी उतना आप मिल गया अपने को फायदा?
नहीं मिला।
अच्छा, क्या हुआ, उत्पादन कम हुआ कि भाव कम गए?
उत्पादन कम और भाव भी कम हो गया
उत्पादन पे क्या मौसम की मार पड़ी?
मौसम की मार,
क्या हुआ था, ठंड ज़्यादा पड़ गई, कम पड़ गई,
पानी से पानी खराब।
पानी से खराब हो गई?
हम्म
अभी जो मौसम परिवर्तित हुआ था उससे खराब हो गई।
वो पहले ही soyabean.
अच्छा, दाना छोटा आया होगा।
हम्म
अच्छा, और अब आने वाले समय में है संभावना भाव बढ़ने की?
अब देखो क्या होता है, अभी तो अभी तो यही चल रहा है।
है कि जो दाम है लगातार गिर रहे हैं और आने वाले समय में भी दाम बढ़ने की कोई संभावना नहीं है। इंदौर के लक्ष्मीबाई नगर अनाज Mandi से नमन मटके।